बांका जिला के amarpur थाना क्षेत्र के बनहारा गांव में दबंगों ने समाज सेवी मोहम्मद असगर अली एवं इनके दामाद मोहम्मद फैयाज अंसारी के ऊपर जानलेवा हमला करते हुए बुरी तरह से जख्मी कर दिया। जख्मी का प्राथमिक उपचार स्थानीय रेफरल अस्पताल में डॉक्टर नवल प्रसाद शाह के द्वारा किया गया। मामले को लेकर जख्मी समाज सेवी मोहम्मद असगर अली ने गांव के ही मोहम्मद सद्दाम अंसारी, मोहम्मद शहनवाज अंसारी एवं विदेश के मलेशिया में रह रहे मोहम्मद शहबाज अंसारी को नामजद करते हुए थाने में लिखित आवेदन देकर कार्रवाई करने की मांग की है। दिए गए आवेदन में उन्होंने कहा है कि विगत 18 अप्रैल में संध्या करीब चार बजे इनके मोबाइल पर मलेशिया में रह रहे मोहम्मद शाहबाज अंसारी ने धमकी देते हुए कहा कि आज तुम्हारा आखिरी रात है, मैंने उसके भाई व अन्य गुर्गे को तुम्हें जान से मार देने की सुपारी दी है। उन्होंने बताया कि इस धमकी को मजाक समझकर इस बात को भूलकर मैं अपने कार्य में व्यस्त हो गया। 18 अप्रैल की रात्रि करीब 8 बजे दवाई लेने के लिए amarpur बाजार आया। दवाई लेकर जब अपने गांव वापस गया तो देखा कि गांव में स्थित स्कूल के समीप मोहम्मद शहनवाज उर्फ छोटू एवं मोहम्मद सद्दाम अंसारी अपने गुंडों के साथ बैठकर सोशल डिस्टेंस का खुलेआम उल्लंघन कर रहा है। जब मैंने युवकों को लॉकडाउन के तहत सोशल डिस्टेंस का पालन करने की बात कही, इतना सुनते ही सभी युवक प्लानिंग के तहत छिपाया हुआ लोहे की सरिया लेकर जान मारने की नीयत से प्रहार कर दिया। अचानक हुई प्रहार से मैं खून से लथपथ होकर चिल्लाने लगा और शोर सुनकर मेरा दामाद मोहम्मद फैयाज बीच बचाव करने आया तो दबंगों ने उसे भी पीटकर जख्मी कर दिया। मौके पर समाजसेवी मोहम्मद असगर ने बताया कि मलेशिया में रह रहे मोहम्मद शाहबाज अंसारी के निर्देश पर सभी दबंग हरवे हथियार से लैस होकर घर के आसपास मंडराते रहते हैं, जो कभी भी मौका पाकर साजिशतन मेरी हत्या कर देंगे। इन्होंने थाने में आवेदन देकर अपनी और अपने परिवार की जान माल की सुरक्षा की गुहार लगाई है। थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि आवेदक के द्वारा दिए गए आवेदन पर अनुसंधान किया जा रहा है। बांका जिला के amarpur थाना क्षेत्र में बीते रविवार की रात्रि आई आंधी एवं बारिश ने भीषण तबाही मचाई है। अचानक आई आंधी व बारिश में गेहूं की फसल, आम की फसल को खासा नुकसान हुआ है। थाना क्षेत्र के गढ़ेल गांव में आंधी के कारण बिजली का पोल धाराशायी होकर गिर गया, जिस कारण 18 घंटे से विद्युत आपूर्ति बाधित हो गई। मौके पर समाजसेवी अनिल झा ने बताया कि एक तरफ देशवासी एवं bihar की जनता वैश्विक महामारी कोरोना वायरस से त्राहिमाम कर रही है, वहीं दूसरी तरफ बेमौसम की बारिश ने क्षेत्र के किसानों की कमर तोड़ दी है। किसान महाजनों एवं पूंजीपतियों से कर्ज लेकर खेती बाड़ी किया, लेकिन बेमौसम की बरसात ने किसानों के अरमानों पर पानी फेर दिया है। लॉकडाउन के कारण किसानों को गेहूं कटाई के लिए मजदूर नहीं मिल पा रहे हैं, जिस कारण किसानों की फसल बारिश के कारण पूरी तरह बर्बाद हो गई है। आम की फसल को भी खासा नुकसान हुआ है। मौके पर इन्होंने अधिकारियों से अविलंब किसानों को क्षतिपूर्ति देने की मांग की है। जानलेवा कोरोना वायरस के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए जहां एक और सोशल डिस्टेंसिंग को पूरा कारगर उपाय बताया गया है और लोगों को बेवजह घरों से निकलने के लिए लॉकडाउन को पूरे देश में लगाया गया है, जिससे वे एक दूसरे के संपर्क में न आ सके और वायरस फैलने का खतरा कम हो। इसके साथ ही सरकार ने आवश्यक सेवाओं की प्राप्ति के लिए सार्वजनिक स्थानों पर जाने वाले लोगों के लिए सोशल डिस्टेंसिंग अनिवार्य कर दिया है, लेकिन लोग इसका पालन करते नहीं दिखते हैं। Barahat प्रखंड के panjwara बाजार में राशन दुकान के बाहर राशन लेने वालों की भीड़ इसकी हकीकत को बयां कर रही है, जिसमें लोग शारीरिक दूरी का कोई भी ध्यान नहीं रख रहे हैं और लॉकडाउन के नियम का उल्लंघन कर स्वयं और दूसरों की जान को जोखिम में डाल रहे हैं। बांका जिला के amarpur थाना क्षेत्र के चोरवई गांव में रविवार की अर्धरात्रि आग लगने से लाखों रुपए की क्षति हो गई, जबकि इस अगलगी की घटना में एक मवेशी की झुलसकर मौत हो गई है एवं एक मवेशी बुरी तरह से झुलसकर जख्मी हो गया है। मामले को लेकर गृहस्वामी मुकेश मंडल ने बताया कि यह अपने ससुराल गए हुए थे। सोमवार की सुबह फोन के द्वारा सूचना मिली कि घर में आग लग गई है। सूचना मिलते ही जब अपने गांव चोरवई आए तो देखा मेरा घर बुरी तरह से जल चुका है। ग्रामीणों के अथक प्रयास के बाद आग पर काबू पाया गया। इस लगी की घटना में लाखों रुपए के नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है। मामले को लेकर पीड़ित परिवार ने सीओ को जानकारी देते हुए न्याय की गुहार लगाई है। बांका जिला के खेसर थाना अध्यक्ष अनिल कुमार शाह के द्वारा सोमवार के दिन डुमरिया गांव पहुंचकर सैकड़ों महादलितों के बीच सूखा अनाज का वितरण किया गया। मौके पर थानाध्यक्ष ने बताया कि इस आपदा की घड़ी में गरीब मजदूर तबके के लोगों के बीच दो जून की रोटी का इंतजाम करना टेढ़ी खीर बन चुकी है। आज लॉकडाउन के कारण अधिकतर मजदूर अपने अपने घरों में कैद हो गए हैं। इन सभी लोगों की समस्याओं का निदान करने के उद्देश्य से विगत एक सप्ताह से खेसर के विभिन्न पंचायतों में रहने वाले आम लोगों के बीच सूखा राशन का वितरण किया जा रहा है। इन्होंने आम लोगों से अपील करते हुए कहा कि इस आपदा की घड़ी में एक दूसरे की सहायता करें, क्योंकि मानव की सेवा से बढ़कर कोई दूसरा कार्य नहीं होता है। मौके पर इन्होंने आम लोगों से लॉकडाउन का पालन करते हुए अपने अपने घरों में रहने की अपील की। बांका के Fullidumer प्रखंड में सोमवार को प्रखंड के केंद्रों पर सूखा पोषाहार का वितरण किया गया। वितरण का काम सेविका ने जीविका दीदियों की उपस्थिति में किया, जिसका मॉनिटरिंग प्रखंड विकास पदाधिकारी विकास कुमार एवं अंचलाधिकारी सतीश कुमार ने अलग अलग भागों में किया। इस संबंध में अंचलाधिकारी ने बताया कि राता पंचायत के पुरानी राता, कदवारा, लंबा मैदान एवं अन्य केंद्रों पर उनकी उपस्थिति में सूखा पोषाहार का वितरण किया गया है। राता केंद्र पर सेविका कितने बच्चों में किस दर से वितरण करना है कुछ नहीं बता सकी। पोषाहार के संबंध में कोई जानकारी नहीं दे सकी। सभी केंद्रों पर जीविका की कम उपस्थिति देखी गई। अंचलाधिकारी के अनुसार एक लाभुक को दो किलो पाँच सौ ग्राम चावल, एक किलो दो सौ पचास ग्राम दाल एवं पाँच सौ ग्राम सोयाबीन वितरण किया गया। बांका के Fullidumer प्रखंड के विभिन्न भागों में गर्मी की शुरुआत में ही जल संकट गहराने लगा है। प्रखंड के उत्तरी कोझी पंचायत के खजूरी एवं राता पंचायत के खड़ोवा गांव में जल संकट खड़ा हो गया है। जानकारी के अनुसार उत्तरी कोझी पंचायत के वार्ड संख्या सात में नल जल योजना का लाभ नहीं मिला है। ग्रामीणों की माने उक्त वार्ड को वार्ड नौ स्थित नल जल योजना से जोड़ दिया गया है। वहीं वार्ड नौ की हर घर नल का जल पहुंचाने वाली योजना का काम अधूरा है। नल से जल पहुंचाने में अभी विलंब है, जबकि उक्त वार्ड में करीब सत्तर से अस्सी परिवार निवास करते हैं। कोरोना संकट को देखते हुए बाहर रहकर जीवन यापन करने वाले सभी ग्रामीण घर में ही है। टोले में मात्र दो चापानल है, जहां सभी लोग अपना काम चलाते हैं। अभी से ही चापानल में पानी कम आने लगा है, ग्रामीण परेशान हैं। खजूरी के नंदलाल राय, बिमल राय, अरविंद राणा, घनश्याम पंडित, नीतीश कुमार, प्रीति कुमार, सिया देवी, एवं उषा देवी ने बताया कि मात्र दो सरकारी चापानल है जिससे ग्रामीणों का काम चल रहा है, लेकिन एक चापानल के खराब होने के कारण भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं राता पंचायत के खड़ोबा गांव में आनंदी यादव के घर के पास विगत पंद्रह वर्षों से चापानल खराब है। वहीं दुर्गा स्थान के पास भी चापानल खराब है। उत्तरी कोची के मुखिया प्रतिनिधि पंकज यादव ने बताया कि पंचायत क्षेत्र के सभी बंद चापानलों की सूची संबंधित विभाग को सौंपा जा चुका है। लॉकडाउन में बिहार के बाहर के प्रवासी मजदूर अपनी सहायता के लिए सोशल मीडिया का सहारा ले रहे हैं और इस माध्यम से कई सामाजिक कार्यकर्ता उन तक मदद भी पहुंचा रहे हैं। इसी कड़ी में Bounsi के समाजसेवी कुमार Chandan और मदन मेहरा ने सीआरओ संगठन के निर्मल चौधरी की मदद से चेन्नई में फंसे बांका जिला के विभिन्न गांवों के दो दर्जन दिहाड़ी मजदूरों की मदद की और उन्हें पर्याप्त राशन मुहैया कराया। साथ ही कहा कि लॉकडाउन तक उनका ध्यान रखा जाएगा। वहीं इस कदम की लोगों ने सराहना की है। वैश्विक महामारी कोरोना वायरस से बचाव को लेकर पूरे देश में लॉकडाउन लगाया गया है। गरीब रोजाना मजदूरी करने वाले आम लोगों के बीच जीवन यापन करने में काफी समस्या उत्पन्न हो रही है। ऐसे में आम लोगों की समस्याओं का निदान करने का बीड़ा सामाजिक संगठनों एवं कुछ समाज सेवियों ने उठाया है। इस कड़ी में आम लोगों की सेवा करने के लिए बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। रविवार के दिन amarpur विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी अमित भगत ने मोहम्मदपुर गांव पहुंचकर सैकड़ों परिवारों के बीच चावल, आटा, दाल, आलू एवं साबुन वितरित किया। इतनी नहीं, कड़कती धूप में जान की परवाह किए बगैर ड्यूटी कर रहे पुलिसों के बीच पहुंचकर ग्लूकोज एवं साबुन का वितरण किया। मौके पर उन्होंने बताया कि आज इस बुरे वक्त में जिस तरह अपनी जान जोखिम में डालकर डॉक्टर, पुलिस एवं मीडियाकर्मी आम लोगों की सेवा करने में जुटे हैं, इनके लिए सभी बधाई के पात्र हैं। इन्होंने आम लोगों से अपील करते हुए कहा कि पुलिस प्रशासन की बातों को मानकर आप लोग लॉकडाउन का पालन करते हुए अपने अपने घरों में रहकर अपनी और समाज की सुरक्षा करें ताकि इस बीमारी से लड़ा जा सके। इस अवसर पर समाज सेवी सन्नी कुमार शाह, प्रवीण कुशवाहा, ओम प्रकाश भगत, जय किशन कुमार समेत दर्जनों की संख्या में कार्यकर्तागण उपस्थित थे।